2024 के 10th और 12th board exam में पास होने के लिए कितना मार्क्स चाहिए? पूरे देश में board exam का समय चल रहा है। 10th और 12th बोर्ड का एग्जाम देने वाले स्टूडेंट्स के मन में कई तरह के सवाल रहते हैं। ऐसा ही एक सवाल स्टूडेंट्स के मन में ये रहता है कि board exam me pass hone ke liye कितना मार्क्स चाहिए, यानी कि 10th board exam और 12th board exam में passing marks कितना होता है। और अगर कोई student किसी सब्जेक्ट में passing marks नहीं ला पाया तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है? क्या उस छात्र को फेल कर दिया जाता है, या फिर बोनस मार्क्स दे करके, या फिर ग्रेस मार्क्स देकर के उसको पास किया जाता है, या फिर सब्जेक्ट स्वैपिंग के जरिए उसको पास किया जाता है? आखिर क्या होता है ये सब्जेक्ट स्वैपिंग जो है, इसके जरिए भी बहुत सारे फेल बच्चे पास हो जाते हैं। तो ये सब्जेक्ट स्वैपिंग के बारे में भी हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि ये सब्जेक्ट स्वैपिंग क्या होता है, कब किया जाता है, कौन करता है, इससे छात्रों को क्या फायदा है। तो आपके मन में भी अगर board exam को लेकर कोई डाउट हो, कोई सवाल हो, तो वीडियो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका मैं जवाब देकर के आपके डाउट को क्लियर करने का भरपूर प्रयास करूंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये board exam me pass करने के लिए किसी student को कितना मार्क्स यानी कितना नंबर लाना पड़ता है। तो देखिए, भारत के अधिकतर राज्यों के board exam में, चाहे वो board exam 10th class का हो या फिर वो board exam 12th class का हो, जो पासिंग परसेंटेज होता है, passing marks होता है ना, वो 33% होता है, 33% होता है। UP board, MP board, Rajasthan board, Haryana board, CBSE, Jharkhand board, सब में 10th class का और 12th class का जो passing marks है वो 33% है, 33% है। यानी हर सब्जेक्ट में भी 33% और ओवरऑल यानी कि सारे सब्जेक्ट का मार्क्स जोड़ने के बाद भी 33% कुल होना चाहिए। क्लास 10th का board exam है तो भी पास करने के लिए 33% और अगर क्लास 12 का board exam है तो भी पास करने के लिए 33% होना चाहिए। लेकिन इसमें दो बोर्ड ऐसे हैं जो एक्सेप्शन है, अपवाद है, इनका नियम थोड़ा अलग है। एक है बिहार बोर्ड और एक है आईसीएसई बोर्ड। बिहार बोर्ड में 10th class pass करने के लिए 33% नहीं बल्कि 30% यानी कि 30% मार्क्स लाना जरूरी होता है। वहीं बिहार बोर्ड में 12th class यानी इंटर पास करने के लिए 33% ही जरूरी होते हैं। लेकिन इसमें भी एक छूट है, एक एक्सेप्शन है कि 12 यानी कि इंटरमीडिएट जो होता है बिहार बोर्ड से, उसमें जो लैंग्वेज सब्जेक्ट होता है जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, संस्कृत, मगही, पाली, भोजपुरी, इन सब में पास करने के लिए 30% की ही जरूरत है, 33 की जरूरत नहीं है। लेकिन इन लैंग्वेज सब्जेक्ट को छोड़ करके बाकी सारे सब्जेक्ट में passing marks इंटर के बिहार बोर्ड में जो होता है वह 33% ही होता है। और दूसरा जो एक्सेप्शन था वो क्या था, आईसीएसई बोर्ड। उसमें क्या है कि 10th का passing marks 33% है, 12 आवर्स का passing marks भी 33% है, लेकिन आईसीएसई के 12 साइंस का passing marks 35% है। ये आईसीएसई बोर्ड के 12 क्लास का जो साइंस का पासिंग मार्क है पहले 40% था, जिसको 2018 में घटा करके 35% कर दिया गया। अब सबसे महत्वपूर्ण सवाल कि अगर कोई छात्र किसी एक सब्जेक्ट में ये passing marks हासिल करने में असफल रहता है तो क्या होगा? तो देखिए, पास होने के लिए आपका हर सब्जेक्ट में पास होना जरूरी है, लेकिन फेल होने के लिए एक सब्जेक्ट में फेल होना भी काफी है। मतलब अगर आप किसी एक सब्जेक्ट में फेल हो गए, passing marks हासिल ना कर पाए, तो समझिए कि आपका board exam सफल नहीं रहा, आपका ओवरऑल रिजल्ट फेल ही रहेगा। तो अब यहां पर सवाल ये उठता है कि अगर किसी छात्र का किसी एक सब्जेक्ट में या दो सब्जेक्ट में passing marks नहीं आ पा रहा है तो क्या उसे बोनस मार्क्स मिलेगा, ग्रेस मार्क्स मिलेगा, सब्जेक्ट स्वैपिंग होगी या नहीं? तो इसका जवाब है हाँ। अधिकतर board exam में बोनस मार्क्स या फिर ग्रेस मार्क्स की व्यवस्था होती है, लेकिन ये पूरी तरह से उस बोर्ड पर डिपेंड करता है कि वह किस छात्र को बोनस या फिर ग्रेस मार्क्स देगा, और देगा तो कितना देगा। मतलब आपको यह ग्रेस मार्क्स मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, क्योंकि इस पर अंतिम फैसला जो करना होता है ना, वो आपके बोर्ड को करना होता है। तो 2024 के board exam में चाहे 10th का board exam हो चाहे 12th का board exam हो, पास होने के लिए आपको अपने बोर्ड के हिसाब से आपको नंबर लाना पड़ेगा, कहीं पर 30% तो कहीं पर 33%। अब रही बात की ये सब्जेक्ट स्वैपिंग क्या होता है, तो आपको बता दें कि जिन छात्रों ने अपने 10th या फिर 12th board exam में कंपलसरी सब्जेक्ट यानी अनिवार्य विषयों के साथ साथ एडिशनल या फिर एक्स्ट्रा सब्जेक्ट भी लेकर के रखा है, सेलेक्ट किया है, चुना है, उन्हें सब्जेक्ट स्वैपिंग का फायदा मिलता है। इसमें क्या होता है कि अगर कोई छात्र किसी एक मेन या कंपलसरी सब्जेक्ट में फेल हो रहा हो, जबकि एक्स्ट्रा सब्जेक्ट में एडिशनल में पास है, तो उसका मेन सब्जेक्ट जिसमें वो फेल हो रहा था वो एक्स्ट्रा सब्जेक्ट के साथ स्वैप कर दिया जाता है, यानी कि बदल दिया जाता है और उस छात्र को पास कर दिया जाता है। इससे क्या होता है कि वो छात्र फेल होने से बच जाता है। यहां पर मैं ये क्लियर कर दूं कि एक्स्ट्रा या एडिशनल सब्जेक्ट में फेल होने पर ओवरऑल रिजल्ट पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, ये जरूर है कि उस एक्स्ट्रा सब्जेक्ट के मार्क्स के सामने एफ यानी कि फेल लिखा हुआ रहेगा, लेकिन याद रखें कि ये मार्कशीट बिल्कुल वैलिड है, इससे आगे आपको पढ़ाई करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी। एक्स्ट्रा सब्जेक्ट में एफ लिखा हुआ है तो भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सब्जेक्ट स्वैपिंग का फायदा उन्हीं को मिलेगा जिन्होंने एडिशनल सब्जेक्ट ले रखा है, चुन रखा है, और जिनका एडिशनल सब्जेक्ट नहीं है उनको सब्जेक्ट स्वैपिंग का फायदा नहीं मिलने वाला। तो board exam के बेहतर रिजल्ट के लिए मेरी तरफ से शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में।